हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप लोगों को हमारे इस यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आप लोगों के बीच बात करने वाले हैं Bihar ITI के बारे में, जो कि आप लोगों को काउंसलिंग करने के बाद आप लोगों के बीच स्लिप दिया जाता है। तो आप लोगों को स्लिप को लेकर क्या-क्या करना होगा और कहाँ इसको जमा करना पड़ेगा और क्या-क्या इसमें दिया हुआ रहता है, ये सारी जानकारी आज के इस वीडियो में हम आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप जानकारी देने वाले हैं। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा और चैनल पर नया आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके Bell नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिएगा, ताकि हमारे द्वारा इसी तरह से नॉलेज वीडियो आप लोग के पास तुरंत पहुँचती रहे। तो सबसे पहले आप लोग यहाँ पे देख सकेंगे Bihar combined entrance competitive examination board BCC board provisional admission slip, इसको स्लिप भी कहा जाता है, ITI counselling 21-22। तो दोस्तों ये बहुत यहाँ पे 20 का ये स्टूडेंट का है, आप लोग का भी सेम होगा। और यहाँ पे आप लोगों को रोल नंबर शो करेगा, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे। तो आप लोगों का रोल नंबर यहाँ पे लिखा, लिखा हुआ रहेगा और आपका जो भी नाम है वो यहाँ पे लिखा हुआ रहेगा। जो भी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हो वो भी कैटेगरी आप लोगों को यहाँ पे दर्शाई गई होगी। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को कोर्स एडमिशन काउंसलिंग का जो डिटेल है, यहाँ पे कैसा रैंक आप लोगों ने प्राप्त किया था और किस प्रकार से आप लोगों को एडमिशन मिला हुआ है वो आप लोगों को यहाँ पे लिखा हुआ रहेगा। और बात करें कि आप लोगों को कौन सा ट्रेड मिला हुआ है वो कहाँ पे देखने को मिलेगा, तो इसमें आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिलेगा जो भी आप लोगों ने ट्रेड में एडमिशन मिला हुआ होगा, लिया होगा, वो आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिलेगा। और यहाँ पे आप लोगों को एडमिशन फ़ी यहाँ पे शो करेगा सात सौ नब्बे रुपये। और फ़ी मोड आप लोगों को कैश के द्वारा ये किया गया है एडमिशन, इसीलिए यहाँ पे कैश मोड दिखाई देगा। और विलिंगनेस में आप लोगों को नो दिखाएगा, क्योंकि आप लोगों ने नो किया होगा। यदि आप लोगों को संतुष्ट नहीं थे तो यस करेंगे तो आप लोगों को दूसरा ट्रेड मिलेगा, दूसरी बार एडमिशन लेना पड़ जाएगा। इसलिए अगर नो करेंगे तो जो भी ट्रेड मिला हुआ है उसी ट्रेड में आप लोगों का एडमिशन होगा और यहाँ पे आप लोगों को नो देखने को मिलेगा। और यहाँ पे बात करें कि आप लोगों को कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई हुआ है, आप लोगों को कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट्स वहाँ पे जमा किए हैं वो आप लोगों को नीचे शो करेगा। तो यहाँ पे आप लोगों को सारा लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स दिखाई देगा और वेरीफाई स्टेटस दिखाई देगा। जो भी डॉक्यूमेंट आप लोगों ने जमा किया है उसका वेरीफाई दिखाएगा और जो भी डॉक्यूमेंट्स जमा नहीं किया है उसमें आप लोगों को डेट दिया हुआ रहेगा। तो यहाँ पे आप लोगों को बता दें कि यदि आप लोगों के पास एसएलसी नहीं है तो भी आप लोग यहाँ पे एडमिशन ले सकेंगे। जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि इस स्टूडेंट ने यहाँ पे एसएलसी यहाँ पे जमा भी नहीं किया था, लेकिन फिर भी इस स्टूडेंट ने एडमिशन ले पाया है। तो यहाँ पे इसको डेट दिया गया है सत्ताईस दो दो हज़ार इक्कीस तक इसको जमा करना पड़ेगा एसएलसी। तो सत्ताईस दो हज़ार, तो आप लोग वहाँ पे भी कुछ समय ले सकते हो यदि आप लोगों के पास एसएलसी नहीं है तो आप लोगों को आगे की प्रक्रिया यहाँ पे ओपन कर दिया जाएगा। तो दोस्तों ये आप लोगों को यहाँ पे यहाँ पे हार्ड कॉपी में निकलवा लेनी है। निकलवाने के बाद आप लोग जैसे ही आईटीआई में जाइएगा तो ये आप लोगों को वहाँ पे जमा करना पड़ेगा। और यदि आप लोगों को जो भी ओरिजिनल सर्टिफिकेट आप लोगों ने इसमें दिया हुआ होगा, अगर आप लोगों को यहाँ पे ज़रूरत पड़ जाता है, यदि आप लोग इसको निकालना चाहते हो तो आप लोग ले सकते हो। तो कैसे लेना है, सबसे पहले आप लोगों को आईटीआई में एक एप्लीकेशन देना पड़ेगा। एप्लीकेशन में आप लोगों को लिखना होगा जो भी सर्टिफिकेट ले रहे हो, जिस कारण से ले रहे हो, उसका फ़ोटो की आप फ़ोटो कॉपी आप लोगों को वहाँ पे देना पड़ेगा और ये भी फॉर्म आप लोगों को लगाना पड़ेगा। इस पर जो भी डॉक्यूमेंट्स ले रहे हो उसमें आप लोगों को टिक करके आप लोगों को देना पड़ेगा। तो इस प्रकार से आप लोग आईटीआई में एडमिशन ले सकते हो और कोई भी डॉक्यूमेंट्स
अपना ले सकते हो अगर ज़रूरी पड़ा है तो। तो दोस्तों इस प्रकार से आप लोगों को यहाँ पे इसको समझनी है। तो दोस्तों I hope की वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर पसंद आई होगी तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन करते हैं। यहाँ पे आप लोगों को Bihar ITI से रिलेटेड हर एक जानकारी सबसे पहले दी जाती है। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।